नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SuperCoaching IAS by Testbook में। दोस्तों, आप लोगों ने wall street journal का नाम तो सुना ही होगा। ये बहुत फेमस पत्रिका है यूएसए की। इतनी ही फेमस पत्रिका है कि भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री इन्होंने भी पास्ट में इंटरव्यू दिया है इस पत्रिका को। तो अब अगर हम wall street journal में देखें तो उसके कुछ एडिशंस में इस प्रकार का एडवर्टीजमेंट देखने मिला है। शायद आप लोगों ने क्विंटिन टेरेंटिनो की काफी मूवीज देखी होगी, तो उसमें वांटेड किस प्रकार से एक पोस्टर बनता था, कुछ वैसा ही पोस्टर बना हुआ आपको इस फेमस पत्रिका के करीबन एक फुल पेज एड आपको इस प्रकार से देखना, देखने मिल रहा है। इसमें क्या लिखा है? वांटेड मोदीज मैग्निट्स्की 11। अब ये मैग्निट्स्की क्या है, करेंगे चर्चा। Meet the officials who make India an unsafe place to invest. इसमें कौन है? फाइनेंस मिनिस्टर है। इसमें अगर आप देखें तो एग्जीक्यूटिव से है जो कि अंतरिक्ष कॉर्पोरेशन के चेयरमैन है। इसमें अगर आप देखें तो जजेस भी हैं, तो जजेस भी हैं और साथ ही साथ आप अगर देखें तो सॉलिसिटर जनरल भी हैं। तो यहां पे लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, भारत की अगर आप देखें डेमोक्रेसी की जो तीन पिलर्स है, तीनों ही पिलर्स को टारगेट किया गया है इस एड में। और इसको बड़े ही बेशर्मी से मैं कह सकता हूं, बेशर्मी के साथ इसको फुल पेज में एड छापा गया है। एंड लास्ट में पूरा एड आपको लगता है जैसे समझ ही नहीं आता काफी देर तक तो कि ये एड है या एडिटोरियल है, ये है क्या। और लास्ट में आप देखोगे नीचे आपको देखने मिलेगा कि हाँ, फ्रंटियर्स ऑफ फ्रीडम ने इस एड के लिए पे किया है। पेड बाय, यहां पे आपको दिख रहा है थोड़ा सा, paid by Frontiers of Freedom. तो अब यहां पर आप अगर देखेंगे इसमें क्या-क्या है तो बहुत सारे लोग हैं जिनका नाम है, आपको बताया लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशियरी से भी। देखिए आगे क्या लिखा है इसमें। आगे अगर आप देखें तो इसमें आपको लिखा हुआ दिखेगा, These Modi government officials have decimated the rule of law by weaponizing the institutions of state to settle scores with political and business rivals, making India an unsafe place for investors. हमने पूछा है यूएस गवर्नमेंट को कि इन ऑफिशियल्स पर इकोनॉमिक एंड वीजा सैंक्शन लगाए, किस एक्ट के अंदर? अब याद आएगा आपको, बोला मैग्नीट्स्की, तो ग्लोबल मैग्नीट्स्की ह्यूमन राइट्स अकाउंटेबिलिटी एक्ट के तहत इन ऑफिशियल्स पर इकोनॉमिक एंड वीजा सैंक्शंस लगे। Under Modi, a decline in the rule of law has been made and, and it has made India a dangerous place to invest. अगर आप इन्वेस्टर हैं, if you are an investor in India, you might be next. तो ये एड से अगर आप देखें तो एक चीज पता चल रहा है, ये भारत विरोधी एड है। भारत में मिनिस्टर्स को भी, सुप्रीम कोर्ट जजेस को भी टारगेट किया गया है, रादर भारत की पूरे डेमोक्रेसी को टारगेट किया है और इंडिया को ये डेंजरस प्लेस टू इन्वेस्ट भी कह रहा है। पर दोस्तों इस एड को जिसने स्पॉन्सर किया है, जानते हैं उसका कनेक्शन किसके साथ है?
इसरो के साथ। जी हाँ दोस्तों, भारत का प्राइड इसरो से उसका कनेक्शन है और उसी के बाद जो भगोड़ा है जो कि आज भारत से भागा भागा फिर रहा है, उसी ने ये एड स्पॉन्सर किया है। अगर हम थोड़े से डेप्थ में जाए, थोड़े से डिटेल में जाए, तो आइए आप देख सकते हैं दोस्तों, इसको काफी ज्यादा इस एड को न्यूज में कवर किया जा रहा है। स्पेक्ट्रम मीडिया के across the left, across the right, आप कहीं भी देखें हर कोई इस एड की निंदा कर रहा है। wall street journal भी निंदा का पात्र है कि इस प्रकार का एड उन्होंने कैसे अलाउ किया है। फ्रीडम ऑफ स्पीच है, लेकिन क्या आपने बैकग्राउंड वेरिफिकेशन किया जो इस एड को दे रहा है? तो आइए आज इसी पर चर्चा करते हैं। तो न्यूज में है wall street journal का फुल पेज एडवर्टीजमेंट जिससे भारत को टारगेट किया गया है। इस एड ने कहा है कि भारत एक अनसेफ प्लेस टू इन्वेस्ट है। यहां पे मैग्नीट्स्की का मतलब क्या है? ग्लोबल मैग्नीट्स्की एक्ट 2016 में आया था ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान। यह एक्ट अलाउ करता है यूएस गवर्नमेंट किसी भी फॉरेन गवर्नमेंट के ऑफिशियल को टारगेट कर सकते हैं। कैसे? एक ही तरीका है उनके पास टारगेट करने का, क्या कि इसको वीजा नहीं देंगे और यूएस में जितने भी अकाउंट है वो खाते जब्त हो जाएंगे। तो अगर पूरा नाम बताएं इस एक्ट का क्या है, global Magnitsky human rights accountability act, Obama administration में ही ये आया था। तो इस लिस्ट में कौन कौन है? तो पिक्चर्स वाले तीन लोग हैं इसमें। अगर आप देखें तो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी है, सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता है, एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन के चेयरमैन राकेश शशिभूषण जी है। इसके सिवा देखिए सुप्रीम कोर्ट जजेस का नाम है, हेमंत गुप्ता जी है, राम सुब्रमण्यन जी है, स्पेशल जज प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट में चंद्रशेखर जी है, ईडी के आप देखिए इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट उनके डायरेक्टर संजय कुमार मिश्रा जी है, असिस्टेंट डायरेक्टर आर राजेश जी है, deputy director A Sadiq Mohammed ji है, साथ साथ सीबीआई डीएसपी भी है अभिषेक परीख, साथ ही साथ एडिशनल सॉलिसिटर जनरल है एन वेंकट रमन। जाहिर सी बात है इस प्रकार का अगर आप किसी के खिलाफ एड चला रहे हैं तो क्या आपके पास कुछ प्रूफ है? क्या wall street journal को क्या उनको इस प्रकार का एड देना चाहिए था? अगर देखिए दोस्तों wall street journal इस प्रकार का एड दे रही है तो इससे दो ही चीज पता चलती है। एक चीज तो ये पता चल रही है कि wall street journal या तो पैसों के लिए कुछ भी कर सकती है, तो फिर आप इस बिजनेस में मत रहिए, क्योंकि आप जिस बिजनेस में है you have to ensure कि आप कॉन्शियंस कीपर बनते हैं समाज के, तो कम से कम फिर वो ढोंग मत कीजिए कॉन्शियंस कीपर बनने का। या तो दूसरा यह हो सकता है कि आप मॉरली, आप मॉरली पूरे तरीके से बैंकरप्ट हो चुके हैं एंड उसी का ये नतीजा है, या फिर आपकी बौद्धिक क्षमता नहीं है कि आप इस एड के पीछे कौन है उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाए। तो अगर ईदर ऑफ द केस, अगर आप मॉरली बैंकरप्ट है या तो आपकी बौद्धिक क्षमता खत्म हो चुकी है या फिर आपको पता नहीं चल रहा, तो आप ईदर केस आप इस बिजनेस में नहीं रहना चाहिए आपको। At least print media is not your place, बेहतर होगा कि आप छोड़ दें। तो यही बातें भी सुनने मिलेंगी आपको जल्दी, आप देखेंगे इसको मेन स्ट्रीम मीडिया में भी बहुत ज्यादा कवरेज मिलने वाला है, ऑलरेडी मिलना भी शुरू हो चुका है।
दोस्तों यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा, ये जिन्होंने ऐड डाला है ना, ये बड़े शातिर हैं। जो टाइमिंग ऑफ द एड है ये बहुत ही वेल प्लान्ड है, क्योंकि इस वक्त निर्मला सीतारमन जी अगर आप देखें तो IMF, World Bank, G twenty finance minister, central bank governor, बहुत सारी मीटिंग होने वाली है यूएस में और इसी के लिए वो यूएस गई हुई हैं और उनके यूएस आने के साथ इस प्रकार के ऐड से उनका स्वागत हो रहा है। हालांकि इस ऐड के पीछे कौन है, तो अगर आप फ्रंट पे देखें तो फ्रंटियर्स ऑफ फ्रीडम आगे में खेल रहा है, ऐसा दिख रहा है। फ्रंटियर्स ऑफ फ्रीडम ने इस प्रकार का ऐड चलाया है। तो फ्रंटियर्स ऑफ फ्रीडम कौन है दोस्तों, तो जॉर्ज लैंड्रेथ है जो कि इसका फाउंडर है एंड उन्हीं के, वही इसके ऐड के पीछे भी है। जॉर्ज लैंड्रेथ एसोसिएटेड है इस फ्रंटियर्स ऑफ फ्रीडम के साथ। फाउंडर तो देखे तो एक रिपब्लिकन कहा जा रहा है इसके बारे में, हालांकि दैट इज नॉट इंपॉर्टेंट क्योंकि ये तो बस पैसे ले रहे हैं और इस प्रकार का ऐड चला रहे हैं। इन्होंने एक पिटीशन भी डाला है यूएस में कि ये जो ग्यारह लोग हैं जिनका नाम इस ऐड में दिया गया है उनके खिलाफ ग्लोबल मैग्नीट्स की ह्यूमन राइट्स अकाउंटेबिलिटी एक्ट के अंदर सैंक्शंस लगाया जाए। पर जाहिर सी बात है इस ऐड के पीछे कौन है, तो दोस्तों ऐड के पीछे है अगर आप देखें तो मिस्टर रामचंद्रन विश्वनाथन। कौन है ये आदमी, देख लीजिए इसको। तो ये पिटीशन जो कि आप देख सकते हैं इस वक्त ग्लोबल मैग्नीट्स की ह्यूमन राइट्स अकाउंटेबिलिटी एक्ट का आप देख सकते हैं जो लड़ रही है फ्रंटियर्स ऑफ फ्रीडम, उस फ्रंटियर्स ऑफ फ्रीडम किसके बिहाफ पे ये पिटीशन डाला है, तो वो रामचंद्रन विश्वनाथन के बिहाफ पे डाला है। तो ये पिटीशन वही अगर आप देखें तो एक्चुअली स्पॉन्सर कर रहा है। तो ये खुद क्या है, ये खुद एक फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर है। ये देवस का फॉर्मर सीईओ था और ये यूएस सिटीजन है इंडियन ओरिजिन का। तो ये सीईओ से फ्यूजिटिव कैसे हुआ, आपको ये कहानी सुनाता हूं। तो दोस्तों दो हज़ार चार में हुआ यूं कि यूपीए रेजीम में विश्वनाथन ने एक कंपनी फाउंड की थी, Devas multimedia private limited, and Bengaluru में थी। पर्पस था इसका satellite based multimedia services provide करना था। एक साल बीतता है, देवस इसरो की एक आप देखें तो प्राइवेट आर्म है अंतरिक्ष कॉर्पोरेशन। प्राइवेट आर्म यानी कि प्राइवेट सेक्टर के साथ डील करने के लिए काम है एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन। उस वक्त बिल्कुल यंग फेज में थी, एक स्टार्टअप जैसी थी एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन। तो एंट्रिक्स के साथ इसने एक डील किया। उस डील के अंदर क्या था, GSAT six and GSAT six A जो सैटेलाइट लॉन्च होने वाली है उसमें एस बैंड ट्रांसपॉन्डर्स का इस्तेमाल एंट्रिक्स करेगी, क्योंकि उस वक्त आप देखें तो ये जो पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम है उसका कुछ खास इस्तेमाल नहीं था, उसको कमर्शियली अलाउ नहीं किया गया था लोगों तक पहुंचाने के लिए। तो इसलिए थ्रो अवे प्राइस में, थ्रो अवे प्राइस में देवस को ये पर्टिकुलर एस बैंड ट्रांसपॉन्डर्स का कम्युनिकेशन सैटेलाइट का एक्सेस मिल जाता है। और इस डील के बाद जल्दी क्या होता है, इस डील के पीछे बहुत लोग होते हैं, जर्मनी की डॉइश टेलीकॉम भी होती है एंड मल्टीपल इन्वेस्टर्स इसको बैक करते हैं। बाद में एंट्रिक्स देवस डील स्क्रूटिनी में आ जाता है। इस पे कई करप्शन के, इरेगुलरिटीज के एलिगेशन लगने लगते हैं, क्योंकि एलिगेशन लगता है कि देवस के पास इनसाइडर नॉलेज था, क्योंकि जब उसने एस बैंड स्पेक्ट्रम खरीदा था उस वक्त कमर्शियलाइजेशन हुई नहीं थी एस बैंड स्पेक्ट्रम की, तो एंट्रिक्स ने थ्रो अवे प्राइस में कर दिया। लेकिन देवस को पहले से मालूम था कि जल्दी इस पर्टिकुलर एस बैंड स्पेक्ट्रम को पब्लिक में इस्तेमाल किया जाएगा फोन के लिए, एंड इस तरीके से वो इसलिए स्टार्टिंग में ही थ्रो अवे प्राइस में खरीद ली, तो एंट्रिक्स को एक्चुअल में नुकसान हो गया। तो टू जी स्कैम जब हो चुका था, उस तक सामने आ चुका था, तो यूपीए गवर्नमेंट ने जल्दी ये डील को टर्मिनेट कर दिया। और आप देख सकते हैं, इसी की बात करें तो सीएजी ने भी कंफर्म किया कि जो देवस मल्टीमीडिया को एस बैंड डील मिला, ये एक प्लेटर में आप अगर देखें तो बहुत ही थ्रो अवे प्राइस पे इनको मिला है। तो जाहिर सी बात है जल्दी ईडी एक्टिवेट हो जाती है और फिर इस केस के अंदर तक घुसती है और इस साल के जून में विश्वनाथन को फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर डिक्लेयर कर दिया जाता है 2005 में इसी सैटेलाइट डील के अंतर्गत। और इसी के साथ 2015 में मनी लॉन्ड्रिंग केस भी लगता है। कहा जाता है कि इस प्रकार के इनसाइडर डील से पहले से ही मालूम था इनको कि किस प्रकार से ये पर्टिकुलर एस बैंड इस्तेमाल में आने वाला है, वो पहले से ही सस्ते में खरीद लेते हैं और बाद में महंगा फायदा करके उसको बेचने वाले थे। तो इसमें वो कहा जाता है कि इलीगल तरीके से 578 करोड़ कमाते हैं। तो आज वही व्यक्ति एक यूएस के सो कॉल्ड कॉन्शियंस कीपर का कॉन्शियंस आप देखिए किस प्रकार से बिगाड़ रहा है। तो यही है दोस्तों, आप देखें तो जो वेस्टर्न मीडिया है वो कैसे वेपनाइज हो रही है, आप देख सकते हैं इस एड से और बेहतर आप और कहीं नहीं देख सकते कैसे मीडिया को वेपनाइज किया जा रहा है कुछ भारत विरोधी तबके के द्वारा, कुछ इकोनॉमिक ऑफेंडर्स के द्वारा। यहां पे आपको बताना चाहूंगा कि ये पर्टिकुलर जो कि आप देखें जॉर्ज लैंड्रेथ हैं, इन्होंने कुछ ट्वीट भी किया था इसी एड लाने के एक दिन पहले, उसमें और एक जो इस वक्त ईडी के काफी सवालों के घेरे में है राना अयूब, उसको भी उन्होंने टैग किया था। तो आप समझ सकते हैं कौन लोग हैं इसके पीछे, आपको कुछ कुछ हिंट मिल जाएगा। तो दोस्तों आज की क्लास पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। इस टेलीग्राम चैनल पर आप जुड़ सकते हैं जहां से आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर लें। Testbook SuperCoaching आपके लिए लेकर के आए super teachers, thirty plus video courses हैं जिनके द्वारा 550 प्लस मॉक टेस्ट हैं, 500 प्लस स्टडी नोट्स, 1000 प्लस डेली लाइव क्लासेस हैं। हमारे सुपर टीचर्स वो हैं जो कि ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में जुड़े हुए हैं और इन्होंने सालों से कई स्टूडेंट्स इनके क्लियर किए हैं, तो आप भी उनमें से एक हो सकते हैं। डेली लाइव क्लासेस हमारे द्वारा भी हो रही है। जो एक साल की UPSC CSE की सब्सक्रिप्शन है उसकी एक साल की कीमत है दोस्तों वैसे तो छत्तीस हजार रुपए है, पर जब आप कूपन कोड KINJAL यूज करेंगे तो आपको सबसे कम रेट छब्बीस हजार नौ सौ निन्यानवे में ये सब्सक्रिप्शन मिल जाएगी।